नमस्कार दोस्तों, मैं रूपमती वर्थे भोपाल से और आपका स्वागत है मेरे चैनल Rupa Green Garden में। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी स्वस्थ होंगे और अच्छे होंगे। जो लोग मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दे ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आप लोग देख सको। तो दोस्तों, आज एक बहुत ही खूबसूरत प्लांट के जानकारी लेके आई हूँ मैं और उसके केयर टिप्स के जानकारी मैं आप लोगों को दूंगी, जिसका नाम है बेगम बहार और उसके और भी कई नाम हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं आज उसी की जानकारी आप लोगों को शेयर करूंगी। तो दोस्तों, थोड़ी सी झलकी मैं अपने गार्डन में जो गुलाब का प्लांट है उसकी दिखाऊंगी मैं, क्योंकि उसमें इतनी हैवी फ्लावरिंग हो रही है और मतलब कलियां इतनी ज़्यादा निकल के आई है। ये देखिए, ये वाइट वाला हमारा गुलाब है और ये देखिए हर एक ब्रांच में कलियां देखिए आप कितनी आई है कलियां। ये देखिए, मैंने इसको गोबर खाद दिया है, कुछ ही दिन हुए हैं, मतलब दस दिन हो गए होंगे और अब उसका रिजल्ट देखिए ये कितनी फ्लावर आए हैं। और ये बहुत ही छोटा सा प्लांट है गुलाब का। और इधर देखिए ये भी गुलाब का है और ये थोड़ा सा पिंक में है, ये देखिए। और इसमें भी आप कलियां देखिए कितनी आई है। जो मैंने गोबर खाद दी उसका नतीजा अच्छा रिजल्ट मिलेगा, मैं आप लोगों को ज़रूर बताऊंगी। अभी तो ये देखिए सभी में ये देखिए कितनी कलियां बनी हुई है सारे प्लांट में। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को हम अपने टॉपिक पे ले आते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये है बहुत ही खूबसूरत प्लांट बेगम बहार का और इसको Tiko China भी बोलते हैं या प्रिंसेस फ्लावर्स भी बोलते हैं, लेकिन बेगम बहार एक कॉमन नाम है और सभी लोग इसी नाम से ज़्यादातर जानते हैं। नर्सरी वाले भी इसी नाम से संबोधित करके और प्लांट बेचते हैं। और बेगम बहार शायद इसलिए है क्योंकि इसमें फूलों की बहार बनी रहती है और ढेरों फूल आते हैं इसमें खिलकर। ये देखिए इसमें कलियां देखिए कितनी सारी, बहुत ही छोटा सा प्लांट है और कलियां बहुत सारी, हर एक ब्रांच में कलियां दिखेगी आपको। ये देखिए और ये देखिए, और इसमें फ्लावर भी बहुत ही अच्छे से आते हैं, एकदम ढेरों एक साथ फ्लावर आते हैं और बने रहते हैं हमारे प्लांट पर। और दोस्तों ये कटिंग से भी ग्रो हो जाते हैं और इसकी जो पत्तियां होती है वो भी बहुत ही अच्छी, थोड़ी सी ऐसी कड़क रहती है इसकी पत्तियां, रूखी रूखी जैसे अगर हम ऐसे तोड़ेंगे तो एकदम चट से टूट जाती है। इसमें पानी का होल्ड नहीं रहता है, इसकी स्टेम भी ऐसी सूखी सूखी सी रहती है और प्लांटों में पानी स्टोर हो जाता है, लेकिन इसकी पत्तियां भी सूखी सी होती है और स्टेम भी।
और दोस्तों, ये प्लांट थोड़ा सा रेट में थोड़ा सा हंड्रेड और या वन फिफ्टी का मिलता है। ये मैं सौ रुपये के लेके आई हूँ। और इसी के काफ़ी दिनों से मैं ख़रीदना चाह रही थी और इसकी सारी जानकारी मैंने जुटाई और फिर आप लोगों से शेयर कर रही हूँ। थोड़ी बहुत तो मुझे पता था, लेकिन पहले था मेरे पास, काफ़ी दिन पहले था और मेरा प्लांट रहा नहीं, वो कोई कारण से ख़त्म हो गया। तो प्लांटों का तो ऐसा है दोस्तों कि हम कितनी ही केयर कर लेते हैं और कभी हमारा इधर उधर आना जाना होता तो हमारे हाथ से वो कुछ दिन तक के देखभाल नहीं रहती तो उस बीच कोई दूसरे परिवार के लोग रहते हैं तो कई प्लांट ऐसे होते हैं कि सही से केयर ना मिलने पाने पर ख़राब हो जाते हैं, मर जाते हैं। तो प्लांटों का तो ऐसा है कि देखभाल करना बहुत ज़रूरी होता है। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं इसकी पॉट की बात करूँगी। तो इसको दोस्तों ज़्यादा बड़ा पॉट की ज़रूरत नहीं होती है, कम पॉट में ये देखिए, ये छोटा पॉट है। इसको ज़्यादा से ज़्यादा एक मतलब जैसे बहुत हो गया तो 10 से 12 इंच का पॉट या 8 इंच का पॉट काफ़ी होता है। अगर थोड़ा बड़ा भी प्लांट होता है, ये बहुत छोटा है तो ये 5 से 6 इंच के पॉट में बहुत ही आसानी से चल जाता है। और नर्सरी से जब आप लाते हो तो कम से कम इसको पंद्रह दिन तो आप रिपोर्ट ना करें तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि पंद्रह दिन अगर हम जैसे नर्सरी से लाते जब रिपोर्ट कर देते हैं तो ये स्ट्रेस में आ जाता है और प्लांट हमारा मर भी जाता है, सारी पत्तियाँ हटा के और ख़त्म हो जाता है। इसलिए तुरंत रिपोर्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो वातावरण है वो नर्सरी का अलग होता है, फिर हम घर में लाते वो वातावरण चेंज होता है, तो इसके कारण प्लांट ख़राब हो सकता है। तो दोस्तों पॉट की मैं बात कर रही थी, पॉट इसको छोटा ही दे। और अगर मैं मिट्टी की बात करूं तो मिट्टी इसको थोड़ी सी एसिडिक मिट्टी की ज़रूरत होती है, थोड़ी सी चिकनी मिट्टी या लाल मिट्टी में ज़्यादातर रहता है ये। तो मिट्टी बनाने का आइडिया ये होता है कि एक भाग हम गार्डन सॉइल ले लेंगे, एक भाग हम खाद का ले लेंगे, गोबर खाद या बर्मी कंपोस्ट, और एक भाग भाग हम कोकोपीट का ज़रूर लेंगे, क्योंकि इसकी मिट्टी में थोड़ा सा मॉइस्चर बना रखना चाहिए। इसलिए एक भाग हम कोकोपीट की लेंगे और एक भाग हम सैंड की लेंगे, क्योंकि ज़्यादा पानी होल्ड भी नहीं करना है, सिर्फ मॉइस्चर बना के रखना है। मतलब मिट्टी ऐसे बनाओ कि हम पानी डालें और पानी निकल जाए, इसलिए सैंड की भी ज़रूरत पड़ती है।
पोरस मिट्टी और हल्की मिट्टी बनाएँ, थोड़ी सी चिकनी मिट्टी मिलाएँगे तो ज़्यादा सही रहती मतलब हल्की मिट्टी और मॉइस्चर होल्ड करने के लिए इसमें कोकोपीट मैंने काफ़ी वीडियो भी सर्च किया है मैंने तो सभी में इसमें कोकोपीट का ही यूज़ किया है। तो कोकोपीट का यूज़ में ये, क्योंकि इसको पानी होल्ड करके रखना पड़ता है, क्योंकि इसकी जो पत्तियाँ हैं ये एकदम सूखी रहती है, पानी नहीं होल्ड करती है, इसलिए इसकी जो सॉयल है उसको हम ऐसे बनाएँ कि मॉइस्चर बना रहे, पानी थोड़ा सा होल्ड, एकदम पानी दलदली मिट्टी नहीं करना है। बस इसीलिए सैंड मिलाते हैं कि हम पानी डालें निकल जाए, पर यह है कि मॉइस्चर बना रहे। ऐसी हल्की मिट्टी आप बनाइएगा तो ये बहुत ही अच्छे से चलेगा। और दोस्तों धूप की मैं बात करूँ तो जब इसमें फ्लावरिंग का टाइम आता है तो इसको धूप में थोड़ी सी धूप ज़रूरी होती है। वैसे तो ये दिन भर की तेज़ धूप में ये नहीं रहता है, बस ये है कि चार से पाँच घंटे की धूप में इसको मिलना चाहिए, क्योंकि अगर बिल्कुल धूप में नहीं दे, धूप नहीं देंगे तो इसमें फ्लावरिंग नहीं होगी, कम फ्लावरिंग होगी इसमें। इसलिए जितने भी फ्लावर वाले प्लांट होते हैं तो उसमें धूप की ज़रूरत होती है। तो इसमें चार से पाँच, चार घंटे मतलब तीन घंटे, चार घंटे की ऐसी, या तो फिर ऐसी धूप होना चाहिए कि मतलब सुबह की धूप आ गई, जो डायरेक्ट जो बारह एक बजे की जो तीखी धूप होती है, जो एकदम ऊपर से पड़ती है, वो धूप ना मिले इसको। सुबह की मिले, शाम को मिले, तीन घंटे चार घंटे काफ़ी होते हैं इसको धूप में। और थोड़ा सा शेड एरिया में भी रहता है, ब्राइट लाइट में रहता, अंधेरे में नहीं रखना चाहिए, ब्राइट लाइट में। और सुबह शाम की ठंडी धूप इसको पड़नी चाहिए। और ठंड के दिनों में इसको दिन भर की धूप मिलेगी तो भी दिक्कत नहीं है। और दोस्तों इसका ग्रोइंग पीरियड होता है, गर्मी में हम जनवरी फरवरी में हम इसको लाते हैं, मार्च में, तो ये बहुत ही अच्छे से ग्रोइंग करता है और फिर पूरी बरसात भर इसका अच्छे से इसकी ग्रोथ बढ़ती है। बस ठंड में थोड़ी सी ये डोरमेंसी पीरियड में चला जाता है, तो इसकी ग्रोइंग पीरियड ये रहती है। और धूप चार घंटे की तो चाहिए चाहिए। और फिर मैं बात करूँगी इसकी पानी की, तो वाटरिंग इसको आप डेली डालिए, लेकिन ये ध्यान दीजिए कि मिट्टी इसकी एकदम दलदली ना हो, मतलब ऊपर की टॉप सॉइल थोड़ी सूख जाए फिर हम पानी डालेंगे। जैसे पानी भरा हो और फिर से पानी डालें, ऐसी पानी नहीं डालेंगे, क्योंकि ओवर वाटरिंग से इसको फंगस बहुत जल्दी लगती है, तो इसको ओवर वाटरिंग ना करें, पानी देख के ही डालें, मॉइस्चर बना रहे, बस इतना ध्यान रखें। और फिर मैं फर्टिलाइज़र की अगर मैं बात करूं तो फर्टिलाइज़र, क्योंकि ये हैवी फ्लावरिंग वाला प्लांट है, तो फर्टिलाइज़र इसको हर पंद्रह से बीस दिन में देना चाहिए, चाहे गोबर खाद, चाहे लिक्विड फार्म में, चाहे बर्मी कंपोस्ट या चाय पत्ती का या सरसों की खली का, कोई सा भी फर्टिलाइज़र आप दो, बदल बदल के देना चाहिए। क्योंकि और उस समय ज़रूर देना चाहिए जब इसमें एकदम कलियाँ बनने का स्टार्ट ही होता है, उस समय अगर इसमें आप फर्टिलाइज़र ऐड कर दोगे तो फिर एकदम भर भर के इसमें कलियाँ बनेगी और भर भर के फूल आएंगे।
और दोस्तों ओवर वाटरिंग से इसको फंगस भी लग जाती है तो फंगस के लिए अब ये हम नीम खली का स्प्रे कर सकते हैं, जो या तो ट्राइकोडर्मा या कोई भी जो फंगस वाला पाउडर होता है उसको घोल के इसकी जड़ों में भी डालना चाहिए और इसकी पत्ती में भी स्प्रे करना चाहिए तो इसकी फंगस नहीं लगती है, क्योंकि ओवर वाटरिंग से इसको फंगस लग जाती है। तो दोस्तों फंगस से इसे बचाना चाहिए। तो दो, दोस्तों वीडियो में बस इतना ही। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। दोस्तों कमेंट्स करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।